दोस्तों, आज मैं शिवसेना के उद्धव ठाकरे, आदित्य ठाकरे को देखता हूं तो कभी-कभी मुझे लगता है कि क्या इनमें बाला साहब के खून दौड़ रहा है या नहीं दौड़ रहा है। यार ये बाला साहब के ही संतान है या नहीं है? मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं दोस्तों, कभी देखिए जिस औरंगजेब को हर पल हर क्षण गाली देता था। मैं आपको बता दूं कि जिस बांग्लादेश को देशियों को भगाने के नाम पे बाला साहब ठाकरे ने अपनी मुहिम छेड़ा था, जो हमेशा कहते थे कि बांग्लादेशियों को भारत से निकाल करके रहेंगे, बांग्लादेशी घुसपैठियों को, जब सीए और एनआरसी का बिल आया था तो उसमें एक भी शिवसेना का सांसद भाग नहीं लिया था और किसी ने भी उसके समर्थन में पास नहीं किया था, बल्कि उन्होंने अपने साइड दिन किनार कर लिया था कि उन्हें वोट में लॉस ना हो। ना विश्वास हो तो आप इसे चेक कर लीजिए उस समय का न्यूज चैनलों में जाकर के। दूसरी मैं एक वीडियो दिखा दे रहा हूं उस औरंगजेब की तरफदारी करते हुए, देशभक्त बताते हुए, जो शिवाजी का सबसे बड़ा दुश्मन था, जिसने शिवाजी के भाई को संभाजी राजे भोसले को 40 दिनों तक तड़पा तड़पा करके मारता। पहले आप वो वीडियो देखिए,
अभी मैं अगर कहूं कि हाँ वो मेरा भाई था, तो आप बोलेंगे लेकिन आपको नाम पता है क्या है? उसका नाम था औरंगजेब।
सुन लिया?
औरंगजेब होगा ना, मजहब से मुसलमान होगा भाई, लेकिन उसने अपने देश के लिए कुर्बानी दी। भारत माता, जिसको भारत माता की जय कहते हैं, उसके लिए उसने अपनी जान तक दे दी। वो अपना भाई नहीं था।
बताइए, क्या इनमें बाला साहब ठाकरे का एक थोड़ा सा रक्त नजर आ रहा है? ये आदित्य ठाकरे सब हैं, उद्धव ठाकरे। सत्ता इतनी बड़ी भुखमरी चीज है, सत्ता इतनी गंदी चीज है कि किसी को भी बर्बाद कर दे। मैं एक और उदाहरण दे रहा हूं झारखंड के जयराम महतो, जो कि झारखंडी खतियानी बाबू, झारखंडी बाबू, झारखंड के टाइगर बाबू गिने जाते हैं। उनकी एक तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूं, ये देखिए। अब कुछ लोग बोलेंगे इसमें नुकसान क्या है? भाई धार्मिक चश्मा तो आखिर आपने भी पहन लिया। जो व्यक्ति आज मस्जिदों में जाकर नमाज पढ़ने लगा चुनाव के लिए, वोट के लिए, सत्ता के लिए, आपको उम्मीद है कि वो बिहारियों को भगाएगा और जमशेदपुर, रांची, बोकारो ऐसे ऐसे बड़े शहरों में जहां केवल बिहारी बहुसंख्यक हैं वहां अपनी सत्ता कुर्सी गवाएगा? क्या जयराम महतो में इतनी साहस है? क्या जयराम महतो अगर बिहारियों को भगाने का इतना बड़ा बात कर दिया तो क्या भगा देगा या उनसे अधिकार छीन लेगा? तो सोचिए कि कई जगह पे उनकी सीटें चली जाएगी और जयराम महतो कभी मुख्यमंत्री नहीं बना पाएगा। तो क्या आप उससे उम्मीद करते हैं कि वो भी जयराम महतो सत्ता में आएगा? सत्ता में आने के लिए बिहारियों के पीछे नहीं भागेगा? मैं एक ही चीज कहता हूं, सारे युवाओं से कहता हूं कि जब कोई कहे कि मैं तुम्हारे राज्य के लिए लड़ा रहा हूं और तुम्हारी मिट्टी के लिए लड़ रहा हूं, तुम्हारे लिए लड़ रहा हूं, तो समझ जाइएगा कि वो केवल और केवल अपनी सत्ता की भूख मिटा रही है। जब कोई व्यक्ति लड़ाई को एक राजनीतिक पार्टी बना दे, चाहे वो जयराम महतो हो या उद्धव ठाकरे हो, जब सत्ता की भूख आ जाए और खुद के चेहरे को मुख्यमंत्री के आवास में दिखा दे, आप समझ जाइएगा कि सत्ता प्रधान है, धन प्रधान है, सत्ता प्रधान है, ताकत प्रधान है, ना कि आपके अधिकारों का रक्षा को उसके लिए प्रधान है। मैं एक बार कहता हूं कि जयराम महतो की अब बात करते ना, एक बार जीतने दीजिए, स्वयं आपको समझ में आएगा कि ये भी उद्धव ठाकरे बनकर के साबित करेगा। कुछ लोग कहेंगे, मैं मानता हूं कि मेरे कितने झारखंडी मेरे इस वीडियो को देखते और कितने लोगों को पसंद आता है, पर भाई अगर आपको दिक्कत है तो आप मुझसे लाइव डिबेट कर लीजिए जयराम महतो पर, मैं आपको साबित कर दूंगा। आखिर सोच लीजिए कि आखिर आप एक हिंदू हैं और आपको चुनाव लड़ने के लिए नमाज पढ़ने की क्या आवश्यकता है? क्या आपको पत, उम्मीद है कि झारखंड के मुसलमानों को झारखंडी खतियान के बाहर हैं? क्या आप क्या साबित करना चाहते हैं? मैं एक हिंदू हूं और जब चुनाव आएगा तो मैं मुसलमानों के घर जा कर के मस्जिद में नमाज पढ़ूंगा। वोट मांगने की बात अलग आती, मैं नमाज पढ़ करके वोट मांगूंगा। इसका कारण क्या हुआ? क्या मैं झारखंड के लिए लड़ रहा हूं? नहीं, केवल सत्ता के लिए लड़ रहा हूं। सत्ता के लिए आपने लड़ा, 1932 खतियान मुद्दा थी, तो फिर झारखंड के मिट्टी की खतियान आई क्यों? शिवसेना हो या जयराम महतो, मैं एक ही चीज कहता हूं, सबकी एक ही मानसिकता है और वो दिखती है मुख्यमंत्री की कुर्सी, ये उससे ऊपर कुछ देखते नहीं है। आप मूर्ख व्यक्ति हैं, आखिर भूल गए कि जब हेमंत सोरेन की भी सरकार बनी थी तो उन्होंने भी एक ही बात कहा था हेमंत सोरेन ने कि खतियान बाबू लाएंगे, लोकल खतियानी लागू। 1932 का खतियान का मुद्दा किसी और ने नहीं, खुद हेमंत सोरेन ने उठाया था, जाकर के नेट में पढ़िए, हिस्ट्री निकालिए। अरे भाई, जिस हेमंत सोरेन ने खतियान की बात निकाली, जिसे खुद हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने रद्द किया, आप उस हेमंत सोरेन का विरोध कर रहे हैं? मैं पूछता हूं कि खतियानी पास करने के लिए सबसे पहला बिल अगर कोई बात आया था, प्रस्ताव आया था, तो हेमंत सोरेन ने जिसे कोर्ट ने रद्द किया था, तो कोर्ट के विरोध में आंदोलन कीजिए। और एक पार्टी बन गया कि हम 1932 की खतियान लागू करेंगे और वो सत्ता के भूख के लिए जा रही। और याद रखिएगा, जब किसी की मानसिकता सत्ता की भूख हो और मुख्यमंत्री की कुर्सी से आगे कुछ ना दिखे, तो एक मुद्दा उठा दो कि हम झारखंडी हैं, हम बिहारी हैं। बिहार में नीतीश कुमार की सत्ता आई थी, लालू यादव की, इन दोनों ने सबसे पहला कहा था हम बिहारी हैं और बिहार का विकास करेंगे। पता है उन्होंने क्या कहा था? सो हम बिहारियों तुम्हारे लिए सत्ता लड़ाएंगे। आज बिहार की सत्ता देख लीजिए, बिहारी हर राज्य में ठोकर खा रहा है। इसके लिए दोषी बिहारों की, बिहारियों की यह है कि उन्होंने इस बात के फुलावे पर आ गया कि हाँ वो बिहारियों की सरकार है। कोई सरकार किसी की नहीं होती, केवल सत्ता और भूख होती है। उसी तरह झारखंडी भी एक गलती कर रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि यह सत्ता झारखंडियों के लिए, जबकि सत्ता केवल उनके मुख्यमंत्री की कुर्सी और उनके अब लिए है। खैर दोस्तों, मैं इसमें ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा, आप कमेंट बॉक्स में बताइए आप इस पर क्या विचारधारा रखते हैं। मैं अगर ज्यादा बोलूंगा तो लोगों को शायद बुरा लग जाए। और झारखंड के मेरे कई ऐसे दोस्त हैं जो मुझे पसंद करते हैं, मेरे समर्थक हैं, उन्हें मेरी बातों को लगेगा कि मैं निजी तौर पर उनको टारगेट कर रहा हूं। तो भाई मैं भी 1932 का खतियान जाता हूं, मैं भी प्योर झारखंड का हूं। मेरे पास 1932 सबसे पहला जो 1932 के पहले की जो सर्वे ना, उसमें हमारी जमीन चढ़ी हुई, हमें और भी फायदा है क्योंकि हमारी जमीन में तो कई लोगों ने कब्जा कर रखा है। लेकिन मैं फिर भी इस चीज़ को कहता हूं कि सोच करके देखिए कि क्या वो व्यक्ति आपके लिए लड़ेगा जो आज सत्ता के लिए धार्मिक वोट पाने की विचारधारा रखने लगा है।
केवल सोचिए और आगे बढ़िए। और आपने कहा नब्बे दस का कानून लाएंगे, आखिर झारखंड, इसी झारखंड में सबसे पहला झारखंड बर्बाद क्यों है? तो इसका दो कारण है। झारखंड में सबसे ज़्यादा शराब की बिक्री होती है। आप इंटरनेट खंगालिए और पता कीजिए कि झारखंड में नीतीश कुमार ने शराबबंदी को कहा था तो क्या बोला था हेमंत सोरेन ने कि यहाँ शराब सबसे ज़्यादा लोग बेचते हैं, इसीलिए यहाँ के लोगों के आर्थिक व्यवस्था चलती। क्या शराबबंदी का एक बार जयराम महतो ने विवाद उठाया कि शराब मत पियो, शराब का विरोध करें? दूसरी बात, झारखंड में शिक्षा व्यवस्था बहुत कमजोर है, बिहार के बाद है। क्या उन्होंने इसकी उठाई? आप इसी से समझ जाइए। आप पढ़ेंगे नहीं, आप एक बात बताएं, आपके पास दस कट्ठा जमीन है लेकिन आप अनपढ़ आदमी, आपके पास कुछ भी पढ़ा लिखा नहीं है। आज सरकार है आपकी है, जब सरकार बदल जाएगी कोई पढ़ा लिखा आदमी आएगा, ताकतवर आएगा, फिर से जमीन कब्जा कर लेगा, उसे क्या दिक्कत है? सरकार बदलने वाली चीज होती है, लेकिन शिक्षा और बुद्धि कभी नहीं बदलता, उसे लाइए। सरकार से पहली मानसिकता आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए कि हमको एजुकेशन हाई लेवल का दीजिए। खैर, आप इस पर क्या कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा भाई। और मेरी बात अगर किसी भी झारखंडी को या किसी भी महाराष्ट्र के व्यक्ति को बुरा लगा हो या किसी शिवसेना या फिर जयराम महतो के समर्थक को बुरा लगा हो तो मैं हाथ जोड़ करके क्षमा चाहता हूं। मैं एक ही चीज़ कहना चाहता हूं कि मैं आपसे हाथ जोड़ करके इसलिए क्षमा मांग रहा हूं क्योंकि आपको गलत लगा है, लेकिन एक बार सही नज़रिए से सोचिए तो मैं बिल्कुल अपने जगह पर सही हूँ। जय माँ भवानी, जय माँ भारत दोस्तों, जय हिंद। फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो लेकर के आपके लिए। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो, और अपने बाकी साथियों तक इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब भेजें और हर दोस्तों को दिखाएं कि किस प्रकार से हमारे साथ केवल सत्ता के नाम पर जनता को ठगी जाती है। ये हर व्यक्ति को ये वीडियो जरूर भेजें, खास करके झारखंड के लोगों को और बिहार के लोगों को, जिनसे उनको पता चल सके कि केवल बिहारी, झारखंडी, उत्तरियन, महाराष्ट्रियन ये करके हमें ठगा गया है, ना कि हमारे लिए लड़ा गया है। आप केवल सोचिए और आगे बढ़िए। जय भवानी, जय माँ शारदे दोस्तों।